तो गाइस कहते हैं ना knowledge is power यानि ज्ञान ही सकती है वो चीज़ हमको इस module से पता चला अब पताते हैं आपको कैसे हम इस module को लगबाग एक साल सी उच कर रहे हैं कोई प्रब्लम नहीं आया आप देख सकते हैं कई सारे modification भी किये हैं हम इसमें ताकि हम एक ही module से कई सारे batteries को charge कर सके क्योंकि मेरे पास एक ही module थे कोई प्रब्लम नहीं आया अभी तक एक साल सी उच कर रहे हैं लेकिन बुरा हमको तब लगा जब हमको पाता चला कि इसके बिना भी काम हो सकता था इसकी बिना भी एक ऐसा चार्जिक बन सकता था जो इससे ज्यादा तो नहीं ज्यादा फे तो चलिए आपको बताते हैं चार्जिंग मोडिल जैसा ही चार्ज करने का एक सार्कीट कैसे बनाए करते हैं सबसे पहले आपको लेना है डायोड इस तरह का ठीक है इस तक रही करके दिखाते हैं ठीक है ja कर दीया कूंत सब्सेर करें हैं है never पहले अपिर नटीव पुजिटिव निगटी पुजिटिव न निगटीव ना पड़ता चलिए देखते हैं कैसे कि हैं यह दिखे नजीब और तो यह फिर नजीफ पोजिटीफ पॉस्टिफ यह फिर नाखे कि पोजिटिफ और हम Clements यहाँ पर दीन देख रहा है यह आपका निजीब का साइन को इसको इसको होना चाहिए तहक gray वन्ले करें तो गाइस मैंने इसको सुधार दिया है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नेगटिव है फिर फॉस्टिव हो के खतम है आप अब देख सकते हैं चारो डायोट प्रोपर सेरीज कनेक्शन में है उसके बाद काइस आपको लेना है इस तरीके से एक यूस्बी के बाइल जिसका ज सकते हैं इसमें से सिर्फ अर बलेक याँ कामका है बाकी टो यहाँ पर आपको एक ष data शाहते हैं इंपधर के चार्जर में में से यूस्बी के बल्ल नहीं काटिएगा हो सकता है एक भी घर से डांट अगर आपके घर में पुराना यस्बी केबल नहीं है तो आप जा सकते हैं मार्केट मोबाइल रिपैरिंग के दुकान में आपको पक्का एक पुराना USB केबल मिल ही जाएगा अब हम हमारे USB केबल के ब्लैक वायर यानि नेगटीब टर्मिनल को डायोड के नेगटीब टर्मिनल के साथ सोल्डिंग कर देंगे लेकिन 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 गाइस हम लोगों पता करना पड़ेगा कि बैटीज का फुल चार्जिंग वोल्टेज कितना होता है और वो वोल्टेज हम लोग पाता चलेगा इस मोडियूल से तो चलिए चेक करते हैं कि इस मोडियूल में फूल चारजिंग वोल्टेज कितना आप देता है और यह दिए मल्टिमेटर में यह रेडिंग सो कर रहा है 4.11 यानि 4.11 वोल्टेज अब हम हमारी USB केबल को चाजरे साथ कर सकते हैं और देख चलिए देखते हैं कि हमारे चार्जर हैओ हो आउटपुट में कितना भूल्टेज देता है आप क्लियरली देख सकते हैं जो हमारा जो चार्जर है वो आउटपूट में 5.10 वोल्ट आउटपूट में देता है अब हम लोगों देखना यह है कि हम लोगों कितने डायोड का जरूत होगा जिससे हम लोग फूल चार्जिए वोल्टेज के आसपास के वोल्टेज तक पहुंच सकें अब देख सकते हैं मल्टीमेटर में हमारे जो पहला डायोड है वो हमारे वोल्टेज को 4.73 तक डाउन कर दे रहा है अब हमारे जो दूसरा डायोड है वो हमारे वोल्टेज को 4.38 तक डाउन कर दे रहा है और हमारे जो तीसरा डायोड है वो हमारे वोल्टेज को 4.01 तक डाउन करते रहा है जो एकदम परफेक्ट वोल्टेज है हमारे बैटरी को चाइज करने के लिए अब चली हमारा जो एक्स्टा डायोड है उसको खोल के तीन ही डायोड के मत से हमारा DIY चार्जिंग मोडिल बनाते हैं भी यह रहा उस चार्जिंग मोडिल का मिनी वर्जन अब टेंसन मत लिजेगा गाईज यह वो ही डायोड से बस इनके टर्मिनल को काटके छोटा कर दिया ग जरूब पड़ा होगा वहां से आप एक टोड़ा ले सकते हैं और इसका सबसे बड़ा खुबी यह होता है कि यह प्लास्टिक की तरह जब आप सोल्डिंग करेंगे तो यह पीग लेगा नहीं आप इसमें रियल टाइम यानिक बाड़ी आसानी से सोल्डिंग कर सकते हैं और यह दिखिए इसमें जेदद भी आसानी से हो गया और आसमें आराम से फिट भी कर पा रहे जब आ हैं और यह देखिए फिट हो गयाए अब चलिए इतना कर ही दिये हैं तो चलिए इसमें दो एलेडी भी लगा जैते हैं ऐसे इंडिकेटर जिसका connection बहुत ही आसान है अब जस्ट एक एक जलक देखते ही समुझेएगा इसमें हम positive को commonly है यह याद रखिएगा बस आपको एक ही जीज यहां पर बताने का जुरूत है वह है इस register के बारे में जिसका value है 5 kilo ohm का अब देख सकते हैं यहां पर clearly अब चलिए इसमें दो एलडी है इसलिए दो रेइस्टर निकाल के दोनों में एक एक करके शोल्डिंग कर देते हैं अब चलिए इसमें से आपको input और output निकाल के दिखाते हैं लेकिन उससे पहले आप इस circuit का front side भी देख लीजिए ताकि आपको इस circuit के connection का पूरा पूरी confirmation हो जाए अब आपको बताते हैं input और output कहां कहां होगा तो चलिए अब हमारी USB के बलको लाते हैं और USB के बलके black wire यानि negative terminal को diode के negative terminals के साथ sorting कर देते हैं और जो USB के बलका red wire है यानि positive terminal वो दोनों LED के positive terminals और output के positive terminal तीनों के साथ को मान है इसलिए सब को एक ही जगा कर देते हैं तो गाइस यहां पर हम लोग एक छेद करना पड़ेगा क्योंकि यहीं से negative terminal निकलने वाला है तो चलिए अब नेटी टर्निल को sorting कर देते हैं दो डायोट के बार दूसरे और तीसरे डायोट के बीच में देखे सोल्डिंग हो गया और यह देखे फाइनल हम लोगा negative terminal निकल गया अब बार यह पोजिटिव टर्मिल की पोजिटिव टर्मिल सब के लिए को मान है इसलिए इस पोजिटिव टर्मिल वहीं से लिए हैं तो चलिए पोजिटिव आउटपूट भी निकल लेते हैं अब यह दिखे हम लोगा पोजिटिव आउटपूट भी निकल गया और इसी कसाद गाइस हम लोगा जो मॉडियूल है वह बन के तयार है आप चलिए इसका टेस्टिंग करते हैं और अगर आप लोग भूल गए हैं तो आपको हम याद दिला जते हैं कि इसका जो बैस चार्जिंग वोल्टेज है वह 4.01 से लेकर 4.11 तक है और यह देखाइस हम लोगा मॉडिल का जो आउटपूट है वह मल्टिमेटर में 4.04 बोल्ट सो कर रहा है जो अगदम परफेक्ट चार्जिंग वोल्टेज है अब हम लोग का बैटरी बहुत मज़े से चार्ज होगा उसको बहुत टेस्ट टेस्ट टिखाना मिलेगा तो गाइज इतना कर ही दिये तो चलिए इसमें एक बैटरी भी करनेट करके देख लेते हैं और यह देखिए मेरे पास है यह 3.7 वोल्ट का मॉडल नंबर है 18650 और यह दिखे इसको हम कनेट भी कर दिये हैं आप देखना यह है कि क्या यह चार्ज कर पाएगा या नहीं हमको पूरा भरोसा यह चार्ज आराम से कर लेगा और यह दिखी भी रहा है आप देख सकते हैं मल्टिमेटर में धरे-धरे वोल्टेज बढ सब्सक्राइब और यह दिखे इसका चार्जिंग वोल्टेज 3.36 से लेकर 3.40 तक पहुंच गया अब आपका इतना फर्स तो बनता ही है कि आप वीडियो का लाइक करें और चैनल को सुस्राइब कर दें और पूछिए कमेंट में जो भी पूछना है